नमश्कार मैं हूँ आपके साथ हनुश्का और स्वागते आप सभी का आर्नाइन भारत में आप हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें साथ ही आप आर्नाइन भारत को फेस्बुक, यूट्यूब और ट्विटर पर फॉलो भी कर सकते हैं खबर आ रही है उत्तरप्रदेश के प्रयाग राज के सामुदाइक स्वास्त केंद्रू से जहां आशाओं ने C.S.C. अधिक्षिका पर दुर्व्यभार का आरोप लगाते हुए शोर्षा राबा किया है आपको बता दें कि आशाओं ने आरोप लगाया है कि C.S.C. की अधिक्षिता द्वारा 27 अक्टूबर को प्रसफ के दरा अंदुर वेभार किया गया जिसको लेकर मंगलवार को जसरा C.S.C. में एक दिवसिये कार्य बहिशकार कर दरजनो आशाओं ने C.M.O. को ग्यापन भेजा है वहीं C.S.C. अधिक्षिकार जक्टू अंकिता पांडे ने बताया कि आरोप लगाने वाली आशा बहु की विरुद्दे कार के प्रती शितलता को लेकर पूर में नोटिस जारी किया जा चुका है जिसको लेकर आशा बहु रंजिश के तहर निराधार आरोप लगा रही है उन्होंने गाली गलाओज और अभदता जैसी किसी भी घटना को निराधार बताया कि मरीज को रोग रहा था तो अगर हम वहां पर डिलिवर ना कराते तो बच्चे और मा दोनों को जानमाल का खत्रा था किसी तरीके से बच्चे को डिलिवर करा रहे थे मेरी तरफ से एक आदेश जारी किया गया हुआ था कि आशाओं का लेबर रूम में प्रवेश वरजित है वो आदेश इस उसमें रखा गया था कि जब लेबर रूम ऐती जगे है जहां पर हमारे इंफेक्शन संक्रमेट का खत्रा बहुत बढ़ जाता है बच्चे और मा दोरों को संक्रमेट होने के खत्रे होते हैं इसलिए मैंने वहाँ पर आशाओं का और बाकी लुगों का आना जना बंद कर रखा है हम डॉक्टर्स भी वहाँ मास्ट, कैप, सब कुछ लगा कर रहते हैं जब मैंने मैं वहाँ पर अत्यान संवेदन शील केस को दिवी कर रहती कि उस समय ये लोग वहाँ पर बार बार आके हम लोगों को डिस्टर्ब कर रहती मैंने उस बार पर इनको डाटा कि तुम बहार जौँ अभी हम बार में बात करें इसके अलावा हमारी इसे कोई बात चीत नहीं है लेकिन चुकी ये मैला शायद पहने यहाँ पर ड्यूटी करती थी और मैंने आशाओं के जब प्रवेश वर्जित किया तो उसके बाद इनका वो उनकी आपसी मुस्यर रंजेश है जिसका यह खा में आजा मुझे को बथा पांडे प्रभारी चीके साथ इकिकारी इस पिरसी चस्राइब